केंद्रियम मंत्री मेडल के मेरे साथी अस्फिनी बैष्टनव जी राजिव चंद्रशेखर जी जीपे के आउटगोइंग चैर जपान के मिनिस्टर हिरोशी योशिदा जी मेंबर कंट्रीज के अन्य मिनिस्टर्स अन्य महानुभाव देवी और सज्जनों ग्लोबल पार्टनर्सिम और अर्टिफिशन इंटलिजेंस समीट में वे आप सभी का स्वागत करता हूँ मुझे खुशी है कि अगले साल भारत इस समीट की अद्रिक्ष्टा करने जा रहा है यह समीट एक ऐसे समय हो रही है जब AI को लेकर पूरी दुनिया में बहुत बड़ी डिबेट छेड़ी हुई है इस डिबेट से पॉजिटीव और नेगिटीव हर प्रकार के एस्पेक्ट सामने आ रहे हैं इसलिए इस समीट से जुड़े प्रत्यक देश पर बहुत बड़ा दाईत्व है बीते दिनों में मुझे अनेक पॉलिटिकल एन इंडिस्ट्री लीडर से मिलने का उश्चर मिला है मैंने उनसे मुलाकात में भी समीट की चर्चा की है AI के प्रभाव से वर्तमान और आने वाली पीडिया कोई भी छुटी नहीं है हमें बहुत सतर्प्ता के साथ बहुत सावधानी के साथ आगे बढ़ना है और इसलिए मैं समझता हूँ इस समीट से निकले विचार इस समीट से निकले सुझाव पूरी मानवता की जो मुल्भुत मुल्य है उसके रक्षा और उसको दिशा देने का काम करेंगे फ्रेंड्स आज भारत एई टैलेंट और एई से जुड़े न्यू आइडियाज का सबसे प्रमुक प्लेयर है भारत की युवार्ट टैक एक्सपर्ट्स रिसर्चर्चर्स एई एई लिमिट्स को एक्स्प्लोर कर रहे है भारत में हम एक बहुती जोज से भरी हुई एई इनोवेशन स्पिरिट देख रहे हैं यहां आने से पहले मुझे एई एई एक्सपो में जाने का उसर मिला आर्टिविशल इंट्रिजन्स कैसे जीवन बदल सकती है यह हम इस एक्सपो में देख सकते हैं युवा एई इनिशेटिव के तहट चुने गए विवाओं के आइडियाज को देख कर मुझे ज्यादा खुशी होना वह स्वाबाविक भी था यह युवा टेक्नोलोजी के द्वारा सामाजिक बडलाव लाने का प्रयास कर रहे हैं भारत में एई आई से जुड़े सॉलुशन्स की चर्चा तो अब गाउं गाउं तक पहुंच रही हैं हाली में हमने एग्रिकल्चर में एई आई चैटपोर्ट को लांच किया इसे किसानों को अपने एप्लिकेशन स्टेटर्स पेमेंट डिटेल्स और गवर्मेंट स्कीम से जुड़े अपने जानने में मदद मिलेगी हैं हम एई आई की मदद से भारत में अपने हिल्ट सेक्टर को भी पूरी तरह से ट्रांस्फॉर्म करने की दिशा में काम कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवल्लप्मेंट गोल्ड को हासिल करने में भी एई आई एहम भूमी का निभा सकती है प्रेंट बारत में हमारा विकास मंत्र है सबका साथ सबका विकास हमने एई फॉर ओल की भावना से प्रेजित होकर सरकार की नीतियां और प्रोग्राम तयार किये हैं हमारा प्रयास है कि हम सोशल डेवलप्मेंट और इंक्लूजिव ग्रोथ के लिए एई आई की शमताओं का पूरा फाइदा उठा सकें भारत एई के रिस्पॉंसिबल और एथिकल यूज के लिए भी पूरी तरह कमिटेड है हमने निश्टनल प्रोग्रेम और आर्टिफिशल इंटेलिजन्स शुरू किया है हम भारत में एई आई मिशन भी लॉंज करने जा रहे हैं इस मिशन का लक्ष भारत में एई एई कंप्यूट पावर की परियापत ख्शंता स्थापित करना है इससे भारत के स्टार्ट अप्स और इनेवेटर्स को और बहतर सुविधाई मिलेगी इस मिशन के तहट एग्रिकल्चर हेल्ट केर एजुकेशन जैसे सेक्टर्स में एई आई एप्रिकेशन को प्रमोट किया जाएगा हम अपने इंडस्ट्रेल ट्रेडिंग इस्टिटूट के माध्यम से एई आई स्कील्स को टियर टू और टियर थ्री शहरों तक पहुंचा रहे है हमारे पास नेशनल एई आई पॉर्टल है जो देश में आर्टिफिशल इंट्रिजन्स इनिशेटिव को बढ़ावा देता है आपने एरावत इनिशेटिव के बारे में भी सुना होगा इस कॉमन प्रेट्फॉर्म का उपयोग बहुत जल्द सभी रिसर्च लेप इंडिस्री और स्टार्ट अप कर सकेंगे फ्रेंड्स एई के साथ हम एक नए यूग में प्रवेश कर रहे हैं आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का विस्तार टेक्नोलोजी के टूल से भी कहीं जादा है AI हमारे नए भविश्कों घड्डे का सबसे बड़ा आधार बन रही है AI के एक बहुत बड़ी ताकत है लोगों को कनेक करने की उसकी क्षमता AI के सही इस्तेमाल से सिर्फ देश की आर्थिक प्रगति ही सुनिश्चित नहीं होती है बलकि यह समानता और सामाजिक न्याय को भी पक्का करता है इसलिए AI को अपने भविश्य के लिए अलग प्रकार के AI की भी ज़रुत पड़ेगी यानि AI को All Inclusive बनाना पड़ेगा All Ideas को अपनाना पड़ेगा AI की Development Journey जितनी ज्यादा इंक्लूजिव होगी उसके परिणाम भी उतने ही ज्यादा इंक्लूजिव आएंगे हमने देखा है कि पिछली शताब्दी में टेक्नॉलोजी तक अन इक्वल एक्सेस की वज़े से समाज में मौजूद असमानता और बढ़ गई थी अब इस तरह की गलती से हमें पूरी मानवता को बचाना है हम जानते हैं कि टेक्नॉलोजी के साथ जब डेमोक्रिटिक बैल्यू जुड़ जाती है तो वो इंक्लूजिव की इंक्लूजन की दिशा में मल्टिप्लायर के तौर पर काम करती हैं इसलिए आर्टिफिशल इंट्रिजन्स के भविश की दिशा भी हुमन वैल्यूज पर डेमोक्रिटिक वैल्यूज पर पूरी तरह निरिफर करेंगी आर्टिफिशल इंट्रिजन्स हमारी एफिसेंसी को बढ़ाने में बदद कर सकता है लेकिन यह हम पर है कि हम इमोशन्स की भी जगह बनाए रखे आर्टिफिशल इंट्रिजन्स हमारी इफेक्टिवनेश को बढ़ा सकती है लेकिन यह हम पर है कि हम अपने एथिक्स को भी बनाए रखे इस दिशा में ये मंच विभिन्द देशों के बीच सहयोग बढ़ाने में मदद कर सकता है किसी भी सिस्टेम को सस्टेनेबल बनाने के लिए उसे ट्रांस्फरमेटिव ट्रांस्परंट और ट्रस्टेड बनाना पड़ता है इसमें कोई संदे नहीं कि AI ट्रांस्परमेटिव तो है ही लेकिन ये हम पर है कि हम इसे ज्यादा से ज्यादा ट्रांस्परंट बनाए अगर हम इस्तिमाल हो रहें डेटा और अल्गोरिद्म को ट्रांस्परंट और फ्री फ्रम बायस बना सके तो एक अच्छी शुरुवात होगी हमें दुनिया भर के लोगों को ये अकीन दिलाना होगा कि AI उनके लाब के लिए हैं उनके भले के लिए हैं हमें दुनिया के विविन्द देशों को ये भी विश्वाद दिलाना होगा कि इस टेक्नोलोजी की विकास ज्यात्रा में किसी को भी पीछे नहीं छोड़ा जाएगा AI पर ट्रस्ट तब बढ़ेगा जब AI से जुड़े एथिकल, एकनामिक और सोशल कंसर्स पर ध्यान दिया जाएगा उधार के लिए अगर अप्सकेलिंग और रिस्केलिंग AI के ग्रोथ करूँ का हिस्सा बन जाएगे तो युआ ये भरोसा कर पाएंगे कि AI उनके भविश्च की बहतरी के लिए है अगर डेटा की सुरक्षा पर ध्यान दिया जाएं तो लोग यकीन कर पाएंगे कि AI उनकी प्राइवसी में दखल दिये बिना विकास को आगे बढ़ाएगा अगर ग्लोबल साउथ को ये पता होगा कि AI के विकास में उनकी भी बड़ी भूमिका होगी तो वो इसे बविश्च के एक रास्ते के रुपे स्विकार कर पाएंगे फ्रेंट्स AI के अनेक पॉजिटिव पहलू है लेकिन इससे जुड़ी नेगेटिव बाते भी उतनी ही चिंता का विश्च है AI 21 सदी में विकास का सबसे बड़ा टूल बन सकता है और 21 सदी को तबाह करने में भी सबसे बड़ी भूमिका निभावी सकता है डिप फेक का चलेंज आज पूरी दुनिया के सामने है इसके अलावा साइबर सिकुरिटी डेटा ठेट और आतंक्यों के हाथ में AI टूल्स के आने का भी बहुत बड़ा खत्रा है अगर आतंक्यी संगठों के पास AI लेस हत्यार पहुंच जाए तो उसे ग्लोबल सिकुरिटी पर बहुत बड़ा असर होगा हमें इस विशे पर चर्चा करके एक ठोस प्लान तक पहुंचने की जरूत है कि कैसे AI के गलत इस्तेमाल को रोका जाए इसलिए ही जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी के दोरान हमने रिस्पोंसिबल हुमन सेंट्रिक AI governance का framework त्यार करने का प्रस्ताव रखा था G20 न्यूदेली टेकलिजेशन ने AI principles के प्रती सभी सदस्य देशों के commitment की पुष्टी की है सभी सदस्यों में AI के उप्योग से जुड़े खत्रों को लेकर एक understanding थी जिस तरह हमारे पास विविन्न अंतराष्ट्य मुद्दों के लिए समझोते और protocols है उसी तरह हमें AI के ethical use के लिए मिलकर global framework तयार करना होगा इसमें high risk या frontier AI tools की testing और deployment के लिए protocol भी शामिल होगा इसके लिए conviction commitment, coordination और collaboration की सबसे अधिक जरुत है हमें मिलकर ऐसे कदम उठाने ही होंगे जिससे AI का responsible use सुनिश्चित हो सके आज इस समीट के माध्यम से भारत पूरे वैश्विक जगत का आवान करता है कि इस दिशा में हमें अब एक पल भी गवाना नहीं है इस साल में अब कुशी दिन बचे हैं नया साल आने ही वाला है हमें एक तैस समाय सिमा के भीतर ग्लोबल फ्रेमवर को पूरा करना ही होगा मानवता के रक्षा के लिए ये किया जाना बहुत ही जरूरी है फ्रेंड्स AI सिर्फ एक नई टेक्नलोजी ही नहीं है ये एक वर्ल वाइल मूमेंट बन गई है इसलिए हम सभी का मिलकर काम करना बहुत ही आवश्यक है अगले दो दिन आप सभी बहुत से विशयों पर चर्चा करेंगे मैं तो जब भी किसी AI एक्सपर्ट से मिलता हूं तो अपने सवाल और सुझाव रोक नहीं पाता आज आप एक्सपर्ट से बाते करते हुए भी कई बाते मेरे मन में आ रही है हमें यह सोचना होगा कि AI generated information की credibility को कैसे बढ़ाया जा सकता है ऐसे क्या data sets हो सकते हैं जिनके उपयोग से हम AI tools को train और test कर सके किसी AI tool को market में release करने से पहले कितना test कर रा चाहिए इस पर भी जरूर सोच रा चाहिए क्या हम कोई software वाटर मार्क introduce कर सकते हैं जो यह बताएं कि यह information या product AI generated है इससे जो व्यक्ति AI generated information का इस्तवाल करेगा उसे उसकी limitations के बारे में पता रहेगा एक बात मैं भारत में केंदर सरकार और राज्य सरकार के दिग्यचों से भी कहूंगा सरकारों के पास योजनाओं से जुड़ा विबिन तरह का data होता है इसका उपयोग evidence based decision making में कैसे कर सकते हैं क्या हम ऐसे data का AI tool को train करने में उपयोग कर सकते हैं क्या हम एक ऐसा audit mechanism सापित कर सकते हैं जिसमें AI tools को उसकी क्षमता के आधार पर red yellow या green में categorize किया जा सकते क्या हम एक institutional mechanism सापित कर सकते हैं जो resilient employment को सुनिशित करें क्या हम standardized global AI education curriculum ला सकते हैं क्या AI driven future के लिए लोगों को तयार करने के standards ताय कर सकते हैं ऐसे अनेक सवालों पर सरकार से जुड़े लोग और आप सभी experts जरूर विचार करें प्रेंड्स आप जानते हैं कि भारत में सेंकडों भाशाय बोली जाती हैं हजारों बोलिया है कि डिजिटल इंक्लूजन को बढ़ाने के लिए AI की मदद से स्थानिय भाशा में कि डिजिटल सर्विसिस कैसे उप्लब्त कराई जा सकती हैं इस बारे में भी सोचें जो भाशा अब नहीं बोली जाती उसे AI की मदद से कैसे रिवायू किया जा सकता है इस पर भी काम करें संस्क्रिट भाशा का नौलेज बेच और लिट्रेचर बहात सम्रुत है उसे AI की मदद से कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है इस पर भी सोचें AI की मदद से वैदिक मैथेमाटिक्स के मिसिंग वॉल्यूम्स को क्या फिर से जोड़ा जा सकता है इस बारे में भी प्रयास किया जाना चाहिए फ्रेंड्स मुझे विश्वास है कि ये समीट आइडियास एक्षेंज करने का बहतरीन आउसर उप्रब्द कराएगी मैं चाहता हूँ कि समीट में शामिल होने वाले हर डेलिगेट के लिए एक ग्रेट लर्निंग एक्स्पिरियंस साबित हो अगले दो दिनों तक आप AI के विबिन पहलू पर गहनता से विचार भी मस करेंगे मुझे आशा है कि हमारे पास स्पेसिफिक आउटकम्स होंगे इन पर अमल करके हम एक रिस्पोंसिबल और सस्टेनेबल फ्यूचर के निरमार का रास्ता जुरूर ससक्त करेंगे आप सभी को मेरी बहुत बहुत शुक्तामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद दोश्कार